नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर प्रिया भावे चित्तावर और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगी लेप्रोस्कोपी यानी दूरबीन की पद्धति से ovarian cyst का इलाज। इस वीडियो में ऑपरेशन के पहले, ऑपरेशन के दौरान और ऑपरेशन के बाद पूरी की पूरी प्रक्रिया जैसी होती है वैसी मैं आपको दिखाऊंगी। आशा करती हूँ कि इस जानकारी से जो महिलाएं ovarian cyst से परेशान हैं उनको एक संबल मिलेगा, उनको जानकारी मिलेगी जिससे वो अपना इलाज प्रॉपरली करा पाएंगी। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आप सबके लिए ये जानना बहुत आवश्यक है कि हर ovarian cyst के लिए लैप्रोस्कोपी की आवश्यकता नहीं पड़ती। मैं आपको बताऊंगी कौन से वो ovarian cyst हैं जिसमें लैप्रोस्कोपी कारगर है। लेप्रोस्कोपी या की होल सर्जरी एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक बहुत छोटे 10 मिलीमीटर के चीरे से बहुत सारी महिलाओं की समस्याएं जैसे बच्चेदानी में गठान, अधिक माहवारी जाना या फिर ओवरी के सिस्ट का भी इलाज हो सकता है। जब किसी महिला को ovarian cyst है और उसका लेप्रोस्कोपी से सर्जरी करना निर्धारित हुआ है तो उसके सबसे पहले उसकी डायग्नोसिस को सेटल करने के लिए कुछ टेस्ट किए जाते हैं। इन टेस्ट में कई बार एमआरआई की जांच होती है, सी ए वन ट्वेंटी फाइव नाम की एक जांच होती है, सोनोग्राफी होती है और साथ ही ऑपरेशन के पहले सारी blood test, x ray, ECG और कभी-कभी इको भी कराया जाता है। ये इसलिए कराया जाता है क्योंकि हर ऑपरेशन जो है ये बेहोशी में किया जाता है। बेहोशी के पहले मरीज की स्थिति हेल्दी है कि नहीं, उसको एनेस्थीसिया के दौरान किस तरह से प्लानिंग करनी है, इसके लिए ये टेस्ट बहुत आवश्यक होते हैं। इन टेस्ट के बाद प्री एनेस्थेटिक चेकअप होता है जिसमें एनेस्थीसिया जो देंगे वो डॉक्टर पेशेंट से मिलते हैं, उनकी कंडीशन को समझते हैं और अपना एनेस्थीसिया प्लान करते हैं। ऑपरेशन रूम में जाने के पहले लगभग छः घंटे आपको फास्टिंग रहना होता है, यानी आप कुछ भी खा पी नहीं सकते इस दौरान। इसके बाद आपको ऑपरेशन रूम में ले जाया जाता है, वहाँ पे डॉक्टर आपका फिर से शॉर्ट में चेकअप करते हैं। इसको प्री इंडक्शन चेकअप कहा जाता है और इसके बाद ऑपरेशन की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। लैप्रोस्कोपिक सर्जरी में हम हमेशा जनरल एनेस्थीसिया प्रेफर करते हैं। इसमें पेशेंट को एक इंजेक्शन दिया जाता है। इसके बाद पेशेंट जो है ये गहरी नींद में सोता है, उसे किसी तरह की आवाज़ें नहीं आती, कोई दर्द नहीं महसूस होता और पूरी प्रक्रिया के दौरान वो पेन फ्री रहता है। फर्स्ट स्टेप जो लैप्रोस्कोपिक सर्जरी में होता है वो होता है जो टेलीस्कोप है उसको हम पेट के अंदर डाल के लेप्रोस्कोपी से सिस्ट को और सारे ऑर्गन्स को चेक करते हैं। इसके बाद सिस्ट को ओवरी से अलग किया जाता है और इसको जहां तक पॉसिबल है कंप्लीटली रिमूव करके एक बैग के अंदर डाल के और बाहर निकाल लिया जाता है। इस बैग को हम एंडो बैग कहते हैं। इससे जो सिस्ट के कंटेंट्स हैं वो पेट के अंदर स्पिल नहीं होते हैं। सिस्ट निकालने के बाद दूसरी ओवरी, ट्यूब्स और यूट्रस को पूरी तरह से इंस्पेक्ट किया जाता है। यदि आवश्यकता है तो और सैंपल्स लिए जाते हैं और जो सिस्ट निकाला गया है उसे बायोप्सी के लिए भेज दिया जाता है। सर्जरी के बाद पेशेंट एक घंटे तक पोस्ट ऑपरेटिव रूम में रहता है और उसके बाद में उसको वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाता है। वार्ड में एक या दो दिन के स्टे के बाद आपकी छुट्टी हो जाती है और बायोप्सी रिपोर्ट के लिए सात दिन बाद आपको चेकअप के लिए बुलाया जाता है। लैप्रोस्कोपिक सर्जरी में सात दिन के अंदर आप अपने नॉर्मल कामकाज पे लौट सकते हैं। डॉक्टर आपका सात दिन के बाद चेकअप करते हैं, आपकी हीलिंग, आपकी कंडीशन चेक की जाती है, आपकी बायोप्सी की रिपोर्ट कंफर्म की जाती है और इसके बाद आपको क्लियरेंस दे दिया जाता है, जिससे आप नॉर्मल एक्टिविटीज पे वापस लौट सकते हैं। Ovarian cyst तीन तरह के होते हैं। पहला होता है फंक्शनल ovarian cyst, दूसरा होता है बिनाइन ovarian cyst और तीसरा होता है मैलिग्नेंट यानी कैंसरस ovarian cyst. जो फंक्शनल सिस्ट हैं ये नॉर्मल सिस्ट हैं जो ओवरी में बनते बिगड़ते रहते हैं। जो एग कभी-कभी रप्चर नहीं होता, उस फॉलिकल में यदि फ्लूइड इकट्ठा हो जाए या रप्चर्ड फॉलिकल में फ्लूइड इकट्ठा हो जाए, इन्हें फंक्शनल सिस्ट कहा जाता है। इन केसेस में सर्जरी की आवश्यकता नहीं है, ये नेचुरली अपने आप डिसॉल्व हो जाते हैं। बिनाइन ovarian cyst जो होते हैं, इसमें से एक बहुत कॉमन सिस्ट होता है जिसे डर्मोइड सिस्ट कहा जाता है। ये डर्मोइड सिस्ट जर्म लेयर्स से बना होता है और इसके अंदर दांत, कभी-कभी बाल, कभी-कभी हड्डी, ये सारे ऑर्गन्स भी दिखाई देते हैं। तो ये जो सिस्ट है ये बहुत भली भांति लेप्रोस्कोपी से निकल जाता है और डर्मोइड सिस्ट के इलाज के लिए लेप्रोस्कोपी जो है ये फर्स्ट चॉइस होता है। इसमें हम ओपन सर्जरी प्रेफर नहीं करते हैं। मैलिग्नेंट ovarian cyst का यदि हमें डाउट है तो इसमें लेप्रोस्कोपी कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। कैंसरस सिस्ट में कभी भी लेप्रोस्कोपी नहीं की जाती, इसमें हमेशा ओपन सर्जरी जिसे कि स्टेजिंग लेप्रोटॉमी कहा जाता है वो की जाती है, क्योंकि यदि हम कैंसरस सिस्ट का लेप्रोस्कोपी से इलाज करते हैं तो इससे मरीज को आगे तकलीफ हो सकती है। यदि आपको भी ovarian cyst है या आप इस विषय में कुछ और जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए। आपकी जिज्ञासा का उत्तर देने में हमें बहुत ही खुशी होगी। धन्यवाद।